गोडेलिंग बच्चो देखो बच्चो आज अपने इतिहास में जो छटवा चेप्टर है अपने भक्ती और सूफी प्रमप्राएं इस चेप्टर के आज अपने अति महत्वपूर्ण उन क्युष्णों की चर्चा करेंगे जो आपकी बोल्ड परिक्षा की द्रेश्टी से का अपने छोटे जो क्युष्ण है छोटे मतलब जो आपके फिलिंदा बेलेंक्स वाले है या जो एक लाइन के या एक एक सब्द के जो आते हैं एक एक नमबर वाले क्युष्ण उन क्युष्णों का तो अपने क्या ले चुके है टेस्ट ले चुके है पंदरा से सोला प्रिक्षिया की दृष्टी से काफी मैत्वपूर्ण है कहने का मतलब है अगर आप छटवा चेप्टर पढ़ रहे हो तो छटवे चेप्टर में आपको जो मैंने टेस्ट में जो क्यूशन दिये हैं 15-16 वो क्यूशन और ये क्यूशन है या टोटल साथ ये क्यूशन तो आप होने ही चाहिए क्यों क्यों कि लगबल लगबल एक्जाम में जो बड़ा क्यूशन आता है वो अपने इनी क्यूशनों में से आता है अब यहां पर देखो थोड़ी से अपने चर्चा कर लेते हैं कई इस्ट्वेट के कमेंट आ रहे हैं कि सरे आपने जो टेस्ट लिये थे आप जो मोस्ट क्यूशन बता रहे हो वो हम कहां पर देखे तो विया आप अपने अपना जो चैनल है उसके उपर प्लेलिस्ट बनी हुई है उस प्लेलिस्ट में अलग अलग प्लेलिस्ट है से पोलिटिकल की अलग है इस्ट्री की अलग है जियोग्राफिक की अलग है जीक नाम से तो अपने योटूब चेनल है और इसी नाम से अपना क्या बना हुआ है एक टेलेगराम ग्रूप बना हुआ है जिसमें आपको आपकी बोर्ड एग्जाम से समझत सभी परकार की सुचनाय उपलब्द करवाई जाती है अब यह टेलेगराम ग्रूप जो है इसका लिंक जो है न भीया वो आपको जिसी यही वीडियो है इसी वीडियो की डिस्क्रेप्शन में आपको मिल जाएगा वहाँ से आप टेलेगराम ग्रूप भी जो ही ने कर सकते हो अब बात करते हैं अपने क्यूसन की इसलिए यहां पर मैं आपको आर्सों नहीं लिखाओंगा शिरफ इनका उत्तर आपको समझाओंगा किस परकार से उत्तर देना है चाहे तो आप अपने इसाब से नोट कर सकते हूँ अगर नोट नहीं लिखाता तो सायद मैं आपको उत्तर बता सकता था यहां पर मेरा मकसद है शिरफ आपको मोस्ट इंपोर्टेंट किस उपलब्द करवाना तो पहला कि उसने बिया किस परकार मीरा बाई ने जाती वादी समाज की रूडियों का उलंदन किया समझाएए किस की बाद चल रही है बिया मीरा बाई की चल रही है मीरा बाई कौन थी अपने बिया पंदवी और सोलवी सताब्दी की बात करे तो अपने रास्तान की एक परशिद भक्त कवियती थी मीरा बाई जिनका जनम जो है वह 1498 में इसमें अपनी रास्तान में जो मेरता है उस मेरता के पास ने भी आए गाउँ पड़ता है जिसका नाम है कुडकी इस कुड की नाम के गाह में हुआ था एक परकारशी राजपूत राजकुमारी थी जब ये वैस कोई तो इनका विवा है जो है वो एक परकारशी इनकी इच्छा के विरुध ही कर दिया गया और विवा हुआ था भी या मेवार के जो माना थे राणा सांगा उनके बड़े पुतर भोजराज के साथ में पंद्रा सो सोला इसी में इनका विवा हुआ था और पंद्रा सो इकीस इसी में भोजराज की क्या हो गई थी मरती हो गई मतलब 1516 में विवावा 1521 में मीरा भाई क्या हो गई थी विद्वा हो गई थी राणा सांगा का युद हुआ था भिया दिल्ली के सुल्तान थे इबराहिम लोदी दिल्ली का जो सा सकता इबराहिम लोदी उसके साथ में युद हुआ था उस युद में राणा सांगा के बड़ अपने एक बजन भी सुनाओगा कि मेरो तो गिर्दर गौपाल दूसरो ना कोई तो भीया ये क्रिश्न को अपना सब कुस मानने लगी सेसुराल में जो है वो क्रिश्न की बक्ती में लेन रहने लगी तब सेसुराल वालों ने इनको मारने के लिए काफी यात ने दी यहां तक कि इनको विस्पान भी करवाया गया मेरा भाई जो थी विया इसने अपने समाज में जो रूड़ी वादी परमप्राएं थी जो रूड़ी वादी जो फरताएं थी जो जातिवादी समाज था उस समाज का उलंगन करके एक जोगी के रूप में इसने क्या किया वेशदारण किया एक जोगी के रूप में इसने अपने को बना लिया था और सारे दिन जो है वो किसकी आरादना करती थी किसकी पूजा करती थी स्री किष्ण की पूजा करती थी और स्री किष्ण के में स्री किष्ण के प्रेम में ही अपने ये कहे कि मीरा बाई जो है वो कई बक्ती गीतों की इसने क्या की है रचना की है तो इस परकार से विया मीरा जो थी इसने जातिवादी समाज में जो परंपराएं थी मतलब जो रूड़ी वादी फड़ता है जैसे अपने ये विया आप देखो पंदरवी सोलवी सताब दी मतलब उस समय और राजपूत राजकुमारी ये ठीक है और ससुराल ने विया जोगी का वेश दारण कर रही है तो एक परकार से एक क्या है जो राजपू समाज में जो पराज़ी इन परंपराएं जो थी उन परंपराओं का इसने क्या किया था उन रूड़ीयों का इसने क्या किया था उन लंगा ने किया था तो इस परकार से अपने को क्या देना है इसका आनसोरे देना है अब कई इस से भी आपको याद ना हो तो आप पास्बुक वगरे डेस्वर्क वगरे जो भी आपको बेटर लगे वहां से आप याद कर सकते हो लेकिन इन क्यूस्टनों को आपको जरूर से तैयार करना है सीधी सी बार ये सोसनी आपको कि अपने को चाहिए कहीं से पढ़ो मेटर कहीं से भी आओ लेकिन अपने को इनके आन्स और आने चाहिए पंदरा क्यूस्टन तो अपने हो गए टेस्ट के प्लस साथ क्यूस्टन ये हो गए 15 और 7 बाइस मतलब 6 चेप्टर में भी आप एक्स्ट्रा पढ़ते हो तो बहुत अच्छी बात है लेकिन जादा से जादा आपको ये क्विसन तो आने ही चाहिए अगर इसे भी जादा पढ़ते हो बहुत अच्छी बात है आप और तेयारी कर सकते हो लेकिन हर हालत में आपको ये क्विसन तो तयार होने ही चाहिए दूसरा है आलवार और नेनार संथों के बारे में आप क्या जानते हो इनमें इस्त्री बक्तों का योगडार बतायिये अब देखो विए आलवार और नेनार अच्छी तरह से पढ़ाया है मेरा कहां पे थे ये दोनों ही तमिलाडो में थे आलवार और नेनार कहां थे दक्षिन भारत में थे तमिलाडो में थे भिया आलवार किनको बोलते है जो विश्नु बक्ते जो विश्नु की पूजा करते है विश्नु की आरादना करते है उनको क्या करते है आलवार और जो शिव की पूजा करते हैं शिव की उपासना करते हैं शिव का गायन करते हैं उनको क्या बोलते हैं ने नार बोलते हैं ठीक है अब यह जो आलवार थे वो अपने जो इश्ट देव थे अर्थात विश्नू बगवान विश्नू उनकी इस्तुति करने के लिए उनकी आरा नेनार क्या करते थे ये एक प्रकार से बजन गायन नहीं करते थे ये शिव की पूजा करने के लिए शिव की उपासना करने के लिए खटोर तप करते थे तपश्या करते थे ये भेंकर आराधना करते थे अब यहां पर इनमें पूचा है कि इनमें इस्तरी बक्तों का क्या यो अंडाल जो थी इसने कहा कि मैं तो विष्णों की क्या हूँ प्रेशी हूँ विष्णों की प्रेमिका हूँ और अपने भक्ति गीतों को इसने चंदों के मादन से क्या किया था विक्त किया था नेनार की बात करें भी या शेव बक्ती परमपरा की तो नेनार जो था इसमें भी या जो बक्ती ये इस्तरी बक्त जो थी उसका नाम था करेकाल अम्यार क्या नाम था करेकाल अम्यार ठीक है या आपको बताया है मेरा कोई विशेश नहीं है करेकाल अम्यार जो थी वो कौन थ इस ने किया कि शीवित की आराजना की इस परकार्श अपने कह सकते हैं कि विया जो आलवार और नेनारों में जो इस्तरी बगती उन्होंने एक परकार्शी जो पुरुसा आत्मक सत्ता थी या पुरुसा आत्मक जो समाज था उसको क्या दी चुनोती दी यह हो गया अपना सेक संतों के बारे में क्या जानते हैं पांशात लेल लिए सिद्धे ऐसे पुज़ा करते यह ऐसे पुज़ा करते थे दक्षिन बारत में रहते थी फिर महिलाओं के बारे में पूचा है grabs को ति इधर ती अपने अंड्डार इधर ती अपने करेका अपने करनाटक में थी और कब थी बारवी सताबदी में बारवी सताबदी में वीर शेव मतलब ये भी किसकी पूजा करते थे किसकी उपासना करते थे शेव को मानते थे एक प्रकार से कहें कि यह सेव आंदोलने था और इसको भी या अपने क्या करते हैं लिंगायत भी कहते ह अब इनकी अपने शिक्षाओं वगरों की बाते करें तो शिक्षाओं वगरों कह सकते हैं कि यह शीव की आराधना करते थे शीव की पूजा करते थे शीव की तपश्या करते थे और क्या दारंग करते थे लिंग दारंग करते थे दूसरी बात अपने कह सकते हैं कि यह उनर जनम नहीं होता इसके अलाव या आपने कह सकते हैं कि वीर शेमत परंपरा के जो थे वो ब्रहामन वाद का विरोध करते थे मतलब ब्रहामनों के दुआरा जो पूजा पाठ यग्ये वगरे हावन वगरे ये किया आते थे उनका क्या करते थे ये विरोध करते थे इसके अ वाग्सा के मादियम से इन्होंने अपने संभेसों का अपने ऑदर्सों का परसार परसार है किया यह होगया भी यद आपना क्योंसा क्यूसन तीसरा, अब बात करते हैं क्यूसन नमबर चार सूफी आंदोलन और बक्ती आंदोलन की विचार दहरों में कौन कौन सी क्याती भीया शिमलेटिज थी मतलब सूफी आंदोलन भी हुआ था बक्ती आंदोलन भी हुआ था अब बाती आती है कि साब इन में समानता है क्याती कोई दो तीन चार समानता है बताओ ठीक है तो समानता है क्या थी विया सूफी आंदोलन और भक्ती आंदोलन दोनों ही विया एकेसवरवादी थी कैसे थे एकेसवरवादी का मतलब अल्ला इस्वरे एक है समझ रहे हो दोनों ने मतलब ये कहा कि इस परम सत्ता को चलाने वाला एक ही इस्वरे है मतलब इन्होंने एकेस औरवाज पर बल दिया दूसरा आपने कह सकते हैं कि इन्होंने अपने सहन सीलता और समनवे की बावना का विकास किया सहन सीलता का मतलब समनवे की बावना का मतलब कि सूपी और बक्ति परमपरा के जो संत थे उन्होंने मानो तावाद अर्थात मानो के महत्व को समझा मानो के महत्व पर प्रपल दिया इन्होंने कहा कि सबी मनुष्य जो है वो क्या होते है समान होते है कोई छोटा नहीं है कोई बड़ा नहीं है कोई अमेर नहीं है कोई गरीब नहीं है इसके अलाब या इन्होंने गुरू की महिमा का भी गुंगान किया मलब इन्होंने कहा कि गुरू जो है वो सबसे बढ़कर होता है गुरू की महिमा जो हो वो एक परकार से अपरम पार होती है गुरू से बढ़कर कुछ भी नहीं है गुरू ही जो है वो हमें एक प्रकार से भव सागर को पार करनाने में हमारे क्या करता है साइता करता है हमारे सामने जो अंदकार होता है उसको दूर करने में गुरू ही हमारी मदद करता है इसके अलाव या इन्हों ने बक्तियों और सुपिय प्रमपराओं ने मानो मातर से प गुरु नानक देव का जीवन परीचे उनकी सिख्ष है और धरन के विकास में क्या योगदान था देखो भी आपने गुरु नानक देव सब को पता है इनका जनम जो है वो चोदा सो गुणंतर इसमें पंजाब में वाता भी है पंजाब में तलवणी नामकिस्थान पर गाउ जो अपने वे से देखे तो यहापर कई बार इस्प्रेट पूछते हुए मेरे को कि गुरु जी ननकाना गाउन जो है वो कौन सी नदी के किनाड़े है या क्विचन आजाए गुरु नानक का जनम कौन शी नदी के किनारे हुआ तो कौन सी होगे भी या रावी तो वहाँ पर इनका जनम हुआ था हिंदू परिवार में इनका जनम हुआ था फार्शी बासा के जो थे वो एक बड़े ये ग्याता थे फार्शी बासा का इन्होंने अध्यन किया था और इनके जो विचार है ये जारकना गुर्णाने के जो विचार है उन विचारों को सबद कहा जाता ह और इनका बच्पन जो है वो सूफी संतों के साथ में बिता था बच्पन में ही इनका विवा है कर दिया था इन्होंने निर्गुन बक्ति का परचार परचार किया निर्गुन बक्ति का मतलब भी ऐसे नहीं कि इस्वर ये है समझ के इन्होंने कहा कि इस्वर जो है वो निर्गुन है उसका कोई रूप नहीं है कोई इसका आकार नहीं है वो तो कंड कंड में क्या है व्यापत है इसके अलावा इन्होंने जो भाई या आड डंबर थे भी या भाई ये जो आड डंबर है फरताय है उनका भी क्या किया विरोध किया भाई आड डंबर मतलब जैसे यग्या वगरा करना हवन वगरा करना मूर्ति पुजा वगरा करना खटोर तपश्या वगरा करना इन्होंने कहा कि आप इसमरन करो इस सबसे बेश्ट है ठीक है इसके अलावा इन्हों ने कहा कि परमात्मा जो है वो एक प्रकार से निराकार है अर्थात उसका कोई रंग रूप उसका कोई आकार नहीं है इस प्रकार से ये थे अपने को ने गुरु नानक बाकि आपको लिखाया वह या डिटेल से ची तरह से वहां से आप इसका आनसर कर सकते हो फिर अपने हविया इन दोनों विश्ट को कोई साहीं पूछ सकते हैं क्योंकि ये दोनों कि इसन बार बार पुछी जाते हैं इसलिए दोनों ही दे दिये मैंने आपको ठीक है कबीर दाज जी संत कवि एक तो है कबीर बीजक कबीर बीजक कहा है पर या अपने जो यूपी या वाराडशी का जो छेतरे बिया वहां पर जो कबीर की वाणिया है वो कबीर बीजक में संकलित की गई है एक बिया अपने कबीर गरंथावली कहा है अपने रास्तान के अंदर रास्तान में जो कबीर के अपनी वानी है उसको किसमे संकलित किया गया है कबीर गरंथावली में एक भी या आदिगरंथ साहिब तो ये तो क्या है कबीर के नाम से तीन विशिष्ट परिपाटिया है इसके अलाब या कबीर दासी जो थे उन्होंने भी बहुदेवाद मूर्ति पूजा इनका क्या किया विरोध किया इन्होंने कहा कि इस्वर जो है वो एक ही है उसी के अलग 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 इस्वर नाम है अल अन्होंने जो सत्य है ये किसम ध्यारत नाव या कभीर लाजी जो थे उन्होंने सत्य को अल्लह खुदा हजरत और पीर कहा था या अद्मिराकार बर्मा के उपर इन्होंने क्या दिया था बले दिया था इसके बाद में साथ वह भारत आप माधित में चिस्ती शिल्सले की जीवन की गती वीदियों एव चिस्ती उपासना के परमुकेंद्रों की व्यक्य कीजिए या आपको लिखाया हुआ अच्छी तरह चिस्ती शिल्सला कब आया था या अपने भारत में बारवी सदी में आया था ठीक है अपने इसकी नीव डाली थी जमेर के अंदर मोहिन दून चिस्ती ने ठीक है जो मुहमद गोरी के साथ में बारवी सदी में कहा आये थे भारत आये थे और यह एक परकार से सबसे कर दो फिर एनके जो कंदर है भीया कंदरों में आपके कौन कौने सी जिसे मैंके nag दली है इसके बात अजोधन है पाकिस्तान में यह क्यूशन आया हूँ अभी बिया धारतना में अब पूुछाता है कि अमार्धन कहा पर higher अजोधन कहाँ पर पाकिस्तान में है ये भी अपने सूफी संपरदाय जो था या चिस्ती संपरदाय था उसका एक या है परमो के अंदर है तो ये थे भी या अपने पार्ट छे बक्ती और सूफी प्रमप्राशे समधी छे अती महत्वपूर्ण परसन इनको आपको जरूर से एक्जाम जाने से पहले तयार करके जाना है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टोपिक के साथ